गरमा धान के खेती का मकसद कम समय में अधिक मुनाफा कमाना होता है और यही वजह है कि अब धीरे धीरे किसान गरमा धान की खेती करने लगे हैं।
खास करके गर्मा धान के इस केस में क्या होता है कि जब अगर टेम्परेचर डाउन है, ठंड ज़्यादा है, रात में अगर रात की ठंड बढ़ गई हो तो उस जगह आपको बीजों को उपचारित करने के लिए आप कवकनाशी दवा और जो भी बैक्टीरियल प्रॉब्लम है तो स्ट्रेप्टोसाइक्लिन से आप उपचारित करते ही हैं। साथ में क्या है कि उस जगह बीज के को अधिक मतलब जल्दी अंकुरित करने के लिए आप क्या करें कि हल्का सुसुम पानी है उस पानी में आप बीज को डाल दें और 24 घंटे के लिए छोड़ दें और उसको उसके बाद निकाल के उसको जूट के बैग में उसे पैक कर दें और उसको फिर 12 से 18 घंटे तक छोड़ें, उसमें अंकुरन आ जाए, उसके बाद आप बीजस्थली में ले जाके उस बीज की बुआई करें तो आपको क्या होगा, उससे जो हमारा पौधा जो है जल्दी जर्मिनेशन फास्ट होगा और ज़्यादा फास्ट होगा और हमारा समय की बचत होगी और अधिक संख्या में जो है बीज अंकुरन होगा। ये एक तरीका है। और दूसरा है कि जब बीज हम डालते हैं इसके लिए तो उस जगह क्या करना चाहिए कि आप नमक पानी का घोल बना के उसमें बीज को डालें। उससे क्या होगा कि जो अगर बीज जो हल्के बीज है, जो बीज अच्छे नहीं हैं, अच्छे क्वालिटी के बीज नहीं हैं, वो बीज ऊपर आ जाएंगे, उनको छान के आप अलग कर सकते हैं और फिर उसके बाद लगाएंगे। तो ये सब जो है कंट्रोल जो हमारे पास है। इसके बाद जो जो पोषक तत्व हैं उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, ये तीन मुख्य पोषक तत्व हैं, वो वहाँ पे हम लोग को देना चाहिए। और नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास के केस में जो हमारे पास जैसे बिरसा विकास धान है तो वो कम अवधि की है और उस केस में हम वहाँ पे साठ, चालीस और बीस किलोग्राम नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा को डाल सकते हैं। और अन्य किस्में जो है वहाँ पर उसमें 120 से लेके 120 किलो नाइट्रोजन, साठ किलो, अस्सी किलो फास्फोरस और 40 किलो पोटास की मात्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आप डालेंगे। ये उर्वरक की मात्रा होगा। उर्वरक डालने वक्त ये ध्यान में रखना है कि नाइट्रोजन का एक बटे तीन, वन थर्ड पार्ट जो है, भाग जो है, वो हम जब मिट्टी तैयार करते हैं, कादा करते हैं, उसी वक्त हम डालें। और फास्फोरस और पोटास की पूरी मात्रा जो है खेत तैयारी करते वक्त उसी वक्त डाल दें। बाकी बचे हुए जो एक वन थर्ड जो हमारे पास जो नाइट्रोजन बच जाते हैं उनका दो अलग-अलग भागों में बंटवारा करके और उसकी, उसका भुरकाव हम लोग करेंगे।